हर घर में मोदी और हर घर में योगी का जो वाक्य मैं कह रहा हूं वो प्रविष्ट हो चुका था और लोगों के मन मस्तिष्क में पिक्चर क्लियर थी कि जो जातिवाद, संप्रदायवाद, क्षेत्रवाद, भाई भतीजावाद, परिवारवाद की जो व्यवस्थाएं हैं, की सोच है, जनता ने उस पर बुलडोजर चलाने का निश्चय कर रखा था।
जी। पर, पर दिनेश जी, जो पहले दो घंटे में पिक्चर आ, सामने आ रही है, क्या उससे क्लियर है कि भाजपा को इस तरह की जीत मिल रही है कि आपको लगता है कि कुछ उठापटक होगी?
नहीं नहीं, देखिए, हम संभावनाओं के बारे में अब घोषणा करना मैं समझता हूं उचित नहीं है, लेकिन इतना मैं कह सकता हूं कि जो चुनाव के परिणाम हैं वो निश्चित रूप में उत्तर प्रदेश की विकास यात्रा को, की गति को और तेज करने वाले होंगे, राष्ट्रवाद की अभिकल्पना को पूरा करने वाले होंगे, जातवादी और परिवारवादी सोच को पराजित करने वाले ये परिणाम जरूर से होंगे। योगी जी और मोदी जी की जो ट्यूनिंग थी काम करने के, एक विकास की अवधारणा को आगे ले जाने की जो उनकी भावना थी, वो आज घर घर पहुंची है। हर घर में आज किसी को राशन मिला है, किसी को मुफ्त के वैक्सीनेशन का लाभ मिला है, किसी को आवास मिले हैं, किसी को इज्जत घर मिला है, किसी के वहां सड़कें बनी हैं, किसी को वहां बिजली पहुंची, किसी को मुफ्त की शिक्षा मिली है, हर तरफ। इसलिए आप अगर इस चुनाव में देखो तो सबसे बड़ी बात क्या थी, इसमें सड़क, बिजली, पानी, शिक्षा, स्वास्थ्य और सुरक्षा, ये मुद्दा विपक्ष नहीं बना पाया था।
जी जी।
क्यों? क्योंकि इसमें हमने काम किया था और पहली बार ये चुनाव था कि वो विपक्ष ये, ये जाति मेरी, वो जात तेरी, ये संप्रदाय मेरा, वो संप्रदाय तेरा, ये अपने पुराने फार्मूले पर चुनाव लड़ने का जो कोशिश कर रहा था, जनता ने उसको नकारा है।
तो क्या ये माने कि बाबा जी बाबा का बुलडोजर जो है उस पर जनता ने मोहर लगाई है, क्या श्रेय और श्रेय उनको भी जाएगा?
नहीं नहीं, बा, मैं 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 से तो जाहिर बात है, जो नेतृत्व करता है उसको से जाएगा। आज मोदी जी और योगी जी के नेतृत्व में चुनाव हुआ है और सबसे बड़ा जो श्रेय जाता है हमारी साधु रूपी जनता को, हमारे कार्यकर्ताओं को, हमारे नेताओं को जाता है। और मैं कह सकता हूं कि उत्तर प्रदेश बदल गया है। अब उत्तर प्रदेश की ऐसी राजनीति करने वालों को भी बदलना पड़ेगा। उनको आक्रामक, उनको सांप्रदायिक, उनको हिंसात्मक जो शब्द हैं उनके प्रयोग से बचना होगा। और ये उत्तर प्रदेश की जो प्रगति में सहायक बनकर अगर कोई आता है, आज जनता पूछ क्यों रही है विपक्ष से? अगर कोरोना का संक्रमण हुआ था और विपक्ष का एक भी नेता अपने चुनाव क्षेत्र में ही चला गया होता तो उनको रोल मॉडल होता, कम से कम आपका टेलीविजन दिखाता तो कि फलाना बड़ा नेता Samajwadi Party का, बहुजन समाज पार्टी का या कांग्रेस का इस समय यहाँ पर गया था।
जी,
कौन गया था? BJP के तीन तीन मंत्री दिवंगत हुए, छह छह हमारे विधायक दिवंगत हुए, सौ से ऊपर हमारे कार्यकर्ता दिवंगत हुए। ये सेवा ही संगठन के नाम से काम करते हुए, जो सेवा करेगा, जो काम करेगा, जो विकास करेगा, जनता उसको पसंद करेगी।
मेरा आखिरी सवाल, फाइनल आंकड़े क्या होंगे? क्या 300 पार करेंगे आप?
देखिए, पहले भी मैंने कहा था कि BJP 2017 के अपने चुनावी आंकड़े को छुएगी, बल्कि उसको पार करेगी और उत्तर प्रदेश में एक सुशासन व्यवस्था प्रगतिशील व्यवस्था और बगैर किसी भेदभाव की व्यवस्था जो आज तक उसने दी है, उसके आधार पर शासन को संचालित करेगी।
हेलो।
भविष्य में भी ये BJP की मनो स्थिति हमेशा रही है और उसका वो पालन करेगी।